हेलो फ्रेंड्स आज हम रिव्यू करेंगे यामा MT15 वर्जन टू की दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आपको फुली डिटेल में इसकी पूरी जानकारी दूँगा कि इस बाइक में क्या-क्या आता है क्या-क्या चेंज हुआ है और क्या नया लगा है इसमें आज कल मार्केट में च्छाई हुई है इसके बहतरीन लुक्स और इसकी बहतरीन परफॉमेंस के लिए फ्रेंड्स बात करें इसके इंजन की तो यह 155 cc के 4 स्टोक लिक्विड कूल इंजन के साथ आती है जो की पावर जनरेट करता है 18.4 PS की और टोर्क जनरेट करता है 14.1 Nm का यह 4-speed transmission के साथ आती है बात करें इसके माइलेज की तो यह 48 km पर आवर की आवरेज आपको दे देती है और इसकी टोप स्पीड की बात करें तो 130 km पर आवर की है इसकी टैंक की 10 लिटर की फ्यूल कैपेसिटी है बात करें इसकी ब्रेकिंग की तो फ्रेंट और रियल दोन ही आपको डिस्क ब्रेक मिलते हैं इसमें आपको सिंगल चैनल ABS मिल जाता है फ्रेंट डिस्क 282 mm का है और रियर 220 mm के साथ आपको आती है यह बाइक बात करें इसके टायर की तो यह टूबलेस टायर के साथ आती है फ्रेंट इसका है 100 by 80 का और रियर है 140 by 70 का Ground Clearance की बात करें तो 170 mm की इसकी Ground Clearance है जो की काफी सही है बात करें इसकी Headlight की तो यह Dual LED इसमें आपको लाइट दिखती है और बीच में एक बड़ा प्रोजेक्टर आपको देखने को मिल जाता है दोस्तों बात करें इसकी Instrument Cluster की तो यह फुली LED Bluetooth connectivity के साथ आपको मिलता है जो की Call SMS Alert भी आपको शो करता है और बाकी इसके Instrument Cluster की बात करें तो इसमें Y Connect, VVA, Gear Position Indicator, Fuel Conception Indicator, Side Stand, Engine Cut-Off, Switch और Position Light LED आपको देखने को मिलती है बात करें इन सारी फीचर्स की तो इसमें Gear Position का Indicator आपको दिखाया जाता है कि आप जिस भी Gear में चल रहे है वो Gear आपको डिस्पले पे शो होगा और आपको इसमें Side Stand Cut-Off का भी फीचर मिल जाता है अगर आप Side Engine Side Stand उपर नहीं करेंगे तो आपका Engine On नहीं होगा तो दोस्तों इसके Color की बात करें तो यह 4 Color Option में आपको मिल जाती है Metallic Black, Ice Flow Vermity, Racing Blue और Shine Storm के साथ यह आपको चार Color Option में मिलती है इसकी अगर On Road Price की बात करें तो एक लाख एक सट हजार नो सो रुपए की आपको यह मिल जाती है बाकी इसकी प्राइज अप एंड डाउन होते रहते हैं इसके Color के इसाप से तो आज की वीडियो में बस इतना ही आगी भी मैं ऐसी बाइक की वीडियो लात रहूंगा थेंक यू